Hi guys, welcome to my channel. aaj kis video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि बेसन से किस तरीके से करें हम अपने त्वचा पर पड़े काले दाग धब्बे। जब पिंपल्स आ जाते हैं तो पिंपल्स के जो निशान रह जाते हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं। झाइयाँ, पिगमेंटेशन और कालापन को कैसे दूर करें आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो चम्मच बेसन लिया है और दो चम्मच गेहूं का आटा लिया है। आप सभी लोगों को पता है कि बेसन को सालों से हमारे सुंदरता को निखारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बेसन जो है हमारे स्किन को लाइटन करता है, यह हमारे स्किन की एजिंग को रोकता है और अगर पिंपल्स के बहुत ज़्यादा ज़िद्दी निशान है तो उसको भी धीरे धीरे कम करने में हेल्प करता है। हमारे स्किन को जो है जो फेशियल हेयर होते हैं उसको भी Remove करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपकी बहुत ज़्यादा सुपर डुपर ऑयली स्किन है तो ये रेमेडी परफेक्ट है आपके ऑयलीनेस को ख़त्म करने के लिए और एक्सेस ऑयल को हटाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने वन पिंच ऑफ टर्मरिक ली है। आप सभी लोगों को पता है कि जो ब्राइडल्स होते हैं, जो नई दुल्हन्स होते हैं, उनके लिए ये जो उपटन होता है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और सालों से हल्दी का और बेसन का इस्तेमाल हमारे उपटन में भी किया जा रहा है हमारे सुंदरता को निखारने के लिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच दूध ऐड किया है, यानी मिल्क, और रॉ मिल्क हमने ऐड किया है। रॉ मिल्क से मतलब है कच्चा दूध। इतना आपको ऐड करना है कि ये फ़ाइन पेस्ट अच्छी तरीके से रेडी हो जाए। इसके अंदर हमने वीट फ्लावर मिलाया है, जो कि इसमें बहुत सारे विटामिन्स एंड न्यूट्रिशंस होते हैं, जो कि हमारे फेस को, अगर हमारा बहुत ही डार्क फेस है तो उसको लाइट करने में हेल्प करता है। छोटे छोटे दाग धब्बे निशान उसको भी रिड्यूस करता है और फाइन लाइन एजिंग को भी रोकता है। अगर आपको पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो रखी है तो ये जो फेस पैक है ये बेस्ट है। आप इसको वीक में दो से तीन बार इस्तेमाल करें। और यहाँ पर मैंने दूध को थोड़ा सा और ऐड किया है बिकॉज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा लग रहा था। आपको एक नॉर्मल कंसिस्टेंसी इसकी रखनी है ताकि आप अच्छी तरीके से फेस पे इसको अप्लाई कर सको। ये जो फेस पैक है ये ना सिर्फ आप अपने चेहरे पे लगा सकते हैं, बल्कि डार्क नेक की प्रॉब्लम है, काली गर्दन की प्रॉब्लम है या फिर डार्क अंडरआर्म है, हाथों पैरों पे आप इसको कहीं पे भी लगा सकते हो। सिर्फ आपको पंद्रह से बीस मिनट जो है लगा के रखना है। उसके बाद जो है हल्के हाथों से स्क्रब रब करते हुए निकाल देना है और ठंडे पानी से अपने चेहरे को, हाथों को, काली गर्दन को, पैरों को अच्छी तरीके से वॉश करना है। उसके बाद कोई सा भी मॉइस्चराइज़र लगा लेना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ये रेमेडी परफेक्ट है आपकी स्किन के लिए। और फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को एक बात यहाँ पे और बता दूँ, अगर आपकी शादी होने वाली है तो इस फेस पैक को जो है वीक में दो से तीन बार ज़रूर इस्तेमाल करें, ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें, बिकॉज़ ये अगर आपके स्किन पे जो है टैनिंग हो रही है या फिर दाने हैं, छोटे छोटे पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये आपकी स्किन पे ग्लो ऐड करेगा, आपकी स्किन चमकने लगेगी, एक चमक ऐड करेगा। आप करके देखिए, उसके बाद अपने रिजल्ट जो है कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर मेरे साथ ज़रूर शेयर करना।
आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। आप लोगों के लिए अगर हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करना। Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.